नमस्कार, मैं डॉक्टर रूपा <coughs> नमस्कार, मैं doctor Rupa Manglani, associate professor political science department में हमारा आज का टॉपिक है राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति। तो हम राष्ट्रपति की शक्तियाँ पढ़ चुके हैं और राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रणाली पढ़ चुके हैं। तो राष्ट्रपति की संवैधानिक स्थिति को देखा जाए तो संविधान में प्रदत्त राष्ट्रपति को जो विस्तृत अधिकार दिए गए हैं और उस पर जो मर्यादाएँ लगाई हैं, उस स्थिति के संदर्भ में दो तरह के मत हैं। अलग अलग विचारकों ने अलग अलग अपनी बात कही है। तो जो दो विचार वर्ग हैं उसको अगर हम देखें तो पहले विचार वर्ग की मान्यता है कि राष्ट्रपति संवैधानिक अध्यक्ष है और दूसरा विचार वर्ग ये मानता है कि संवैधानिक अध्यक्ष से आगे बढ़कर राष्ट्रपति वास्तविक शक्तियों का भी प्रयोग कर सकता है। तो एक और भारतीय संविधान के जो निर्माता माने जाते हैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर, उनका ये कहना है कि जो राष्ट्रपति है वो संवैधानिक प्रधान है। उनका ये कहना है कि राष्ट्रपति की वही स्थिति है जो ब्रिटेन के प्रधानमंत्री की है। वह कार्यपालिका का प्रधान है, कार्यपालिका का प्रधान नहीं है वास्तव में, वह राष्ट्र का प्रधान है, कार्यपालिका का नहीं। दूसरी ओर जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भी उनके साथ ही ये कहा है कि हमने अपने राष्ट्रपति को वास्तविक शक्तियाँ नहीं दी हैं और जो राष्ट्रपति है उसके पद को गौरव और प्रतिष्ठा का पद दिया है और वह जो राष्ट्रपति है वो नॉमिनल हेड है, वो जो है नाममात्र का मुखिया है एक तरह से, और गौरव और का प्रतिष्ठा का पद हमने राष्ट्रपति को दिया है। इसी तरह से जो है एम सी सीतलवाड़ है, वो भी ये कहते हैं कि राष्ट्रपति जो है संवैधानिक अध्यक्ष है। टी टी कृष्णमाचारी है, उनका भी ये मानना है कि राष्ट्रपति जो है संवैधानिक अध्यक्ष है। तो इस तरह से जो है इन सभी का ये मानना है कि राष्ट्रपति का जो पद है वो बेसिकली किस तरह का पद है, राष्ट्रपति का पद संवैधानिक अध्यक्ष है और राष्ट्रपति जो है देश का मुखिया है, राष्ट्र का मुखिया है। लेकिन वास्तविक शक्तियों का जो प्रयोग है वो वो केवल और केवल मंत्रिमंडल के परामर्श से ही करता है और प्रधानमंत्री के परामर्श से करता है। तो ये आ, कुछ एक विचार वर्गों की मान्यता है, लेकिन जो दूसरा विचार वर्ग है उसकी भी मान्यता अगर हम देखें तो उसकी ये मान्यता है कि भारत का राष्ट्रपति संवैधानिक शक्तियों के साथ साथ वास्तविक शक्तियों का प्रयोग करता है। तो इनमें कौन कौन शामिल है? इनमें के एम मुंशी शामिल हैं, ग्लेडहिल शामिल हैं, डी एन बनर्जी शामिल हैं, जे आर सिवाच आदि शामिल हैं। इनका मानना है कि राष्ट्रपति संविधान प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग कर वास्तविक सत्ताधारी बन सकता है। के एम मुंशी अपनी रचना powers and function of the president में लिखते हैं कि भारतीय राष्ट्रपति को एक संवैधानिक अध्यक्ष माना गया है और भारत के संवैधानिक अध्यक्ष से अधिक उसे सकारात्मक भूमिका प्राप्त है। राष्ट्रपति की कुछ शक्तियाँ उच्च मंत्रिमंडलीय हैं और राष्ट्रपति जो है उसके संबंध में वो मंत्रिमंडल से कोई परामर्श लेने की आवश्यकता नहीं है। तो राष्ट्रपति की जो है विवेकीय शक्तियों को अगर हम देखें तो उसमें यह स्पष्ट हो जाता है कि राष्ट्रपति जो है वो सकारात्मक भूमिकाओं का निर्वाह करता है। तो आपसे परीक्षा में पूछा भी जाता है कि राष्ट्रपति की विवेकीय शक्तियों का उल्लेख कीजिए। तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ऐसी विवेकीय शक्तियाँ हैं जिसमें कि राष्ट्रपति अपने विवेक से काम करता है। मान लीजिए संविधान के अनुच्छेद पचहत्तर एक के अनुसार जब ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाए कि किसी भी एक पार्टी को लोकसभा सदस्यों के बहुमत का स्पष्ट समर्थन प्राप्त न हो तो इस स्थिति का लाभ उठाकर राष्ट्रपति अपने पसंद के व्यक्ति को प्रधानमंत्री बना सकता है। तो राष्ट्रपति ऐसे पदावरोही प्रधानमंत्री के सलाह पर नए प्रधानमंत्री की नियुक्ति नहीं कर सकता जो चुनाव में हार गया हो या जिसने लोकसभा में समर्थन खो दिया हो। तो इसी तरह से प्रधानमंत्री की अगर अचानक मृत्यु हो जाए तो ऐसी स्थिति में वहाँ सत्तारूढ़ विधानमंडल पार्टी के नेता का चुनाव करने के लिए बैठक न हो सक रही हो तो मंत्रिमंडल के मंत्रियों में से कोई वरिष्ठतम मंत्री का प्रयोग का, को जो है का चयन करके उसे राष्ट्रपति प्रधानमंत्री नियुक्त कर सकता है। इसी तरह से मंत्री परिषद की सलाह पर लोकसभा का विघटन कर सकता है। अगर लोकसभा में बहुमत का समर्थन नहीं हो तो वह जो है अविश्वास मत का, का पारित हो जाए तो ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति निर्णय कर सकता है। तो ये सारी राष्ट्रपति की विवेकीय शक्तियाँ हैं, जिससे लगता है कि राष्ट्रपति वास्तविक अध्यक्ष है। ग्लेडहिल भी कहते हैं कि इस बात की प्राप्त संभावना है कि भारत का राष्ट्रपति बिना संविधान का उल्लंघन किए ही तानाशाह बन जाए, उनका ये कहना है। तो उन्नीस सौ सड़सठ के राष्ट्रपति के चुनाव के दौरान राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार सुब्बा राव थे और उनके समर्थकों ने स्पष्ट किया है कि राष्ट्रपति केवल संवैधानिक प्रधान नहीं है, उस पर संविधान की व्यवस्थाओं को निष्पादित करने का अधिकार है। तो हमने देखा है कि आपसे परीक्षा में पूछा भी जाता है कि राष्ट्रपति की शक्तियों एवं भूमिका का उल्लेख करें, तो ये भी पूछा जाता है। तो ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। हालाँकि राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रणाली से संबंधित प्रश्न आता है, लेकिन इसके साथ ही जो है भारत के राष्ट्रपति की जो है शक्तियों का, भूमिका का, संवैधानिक स्थिति का के संबंध में भी सवाल आता है। वस्तुतः भारत के राष्ट्रपति संवैधानिक प्रधान की धारणा और वास्तविक सत्ताधारी के संबंध में जो है संविधान निर्माताओं की मंशा जो थी वो ये थी कि राष्ट्रपति जो है वो संविधान का प्रधान तो हो ही, वो संसदीय शासन व्यवस्था का भी प्रधान हो। तो हम अगर संवैधानिक स्थिति के संबंध में देखें तो कुछ बिंदु हैं। पहला है बयालीसवें संविधान संशोधन के पूर्व मूल रूप से भारत के संविधान के अधीन अनुच्छेद तिरपन में उपबंधित किया गया था कि संघ की कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी और वह उसका प्रयोग संविधान के अनुसार या तो स्वयं या अपने अधीनस्थ पदाधिकारियों के माध्यम से करेगा।
अनुच्छेद चौहत्तर में अधिकथित था कि राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग मंत्रिपरिषद की सलाह से किया जा सकेगा। इसी तरह से बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा ये कहा गया था कि राष्ट्रपति को अपनी सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी, जिसका प्रधान उप प्रधानमंत्री होगा, जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा और राष्ट्रपति अपने कृत्यों का प्रयोग करने में ऐसी सलाह के अनुसार ही कार्य करेगा। तो ये संशोधन कार्य करेगा शब्दावली में राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद के अनुसार परामर्श करने के लिए बाध्य करता है। तो हम देख सकते हैं कि चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा भी अनुच्छेद चौहत्तर एक में एक परंतुक जोड़ा और उसमें कहा गया कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद से जो परामर्श प्राप्त होगा उस संबंध में राष्ट्रपति को ही अधिकार होगा कि वह मंत्रिपरिषद को इस परामर्श पर पुनर्विचार के लिए कह सके। लेकिन यदि पुनर्विचार के बाद मंत्रिपरिषद परामर्श देगी तो राष्ट्रपति को उसी परामर्श के अनुसार काम करना होगा। तो इस प्रकार राष्ट्रपति के संबंध में संवैधानिक स्थिति यह नियत करती है कि संसदीय प्रणाली के मूल सिद्धांत के अनुरूप राष्ट्रपति राष्ट्र का संवैधानिक प्रधान है। एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ के मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्धारित किया है कि यद्यपि अनुच्छेद चौहत्तर दो के अधीन मंत्रियों द्वारा राष्ट्रपति को दिया गया परामर्श न्यायिक जांच के परे है, किंतु जिन आधारों पर ऐसा परामर्श आधारित होता है वे परामर्श के भाग नहीं होते, अतः उसका न्यायिक पुनरावलोकन भी किया जा सकता है। तो इस प्रकार स्पष्ट है कि देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए राष्ट्रपति एक स्वतंत्र और निष्पक्ष व्यक्ति के रूप में कार्य करते हैं। संवैधानिक प्रधान होने के साथ साथ राष्ट्रपति राष्ट्रीय एकता का प्रतीक है। वह दलगत राजनीति से ऊपर उठ के काम करे, ऐसी आशा की जाती है। और वह दरअसल राष्ट्रपति वैधानिक अध्यक्ष होने के बावजूद संवैधानिक व्यवस्था का अनुरक्षक भी है। तो ये हमको ध्यान रखना चाहिए कि वो शासन शक्ति का जब कभी दुरुपयोग होगा तो ये अपेक्षा की जाती है कि राष्ट्रपति हस्तक्षेप करे, अन्यथा वह संसदीय शासन व्यवस्था के तहत शासन व्यवस्था का जो है वो सर्वे सर्वा है। और राष्ट्रपति के जो निर्वाचक मंडल हैं और एवं उसकी निर्वाचन प्रणाली है उसके बारे में हम देखते हैं तो हम देख सकते हैं कि निर्वाचक मंडल में दोनों ही संसद के दोनों सदनों के साथ साथ राज्य विधानमंडलों के सदस्य जो हैं उनकी भी भूमिका है। इसलिए राष्ट्रपति संघीय शासन व्यवस्था का भी अनुरक्षक है, वो संविधान का अनुरक्षक है। तो इस तरह से राष्ट्रपति से ये कठपुतली भूमिका न हो, लेकिन राष्ट्रपति से अपेक्षा की जाती है कि वो संवैधानिक अध्यक्ष है, लेकिन वो वास्तविक शक्तियाँ भी रखता है, हम ये देखते हैं। तो एक तरह से समन्वित भूमिका है उसकी, वह गौरव और पद और गौरव का तो पद ही है, लेकिन वो रबर स्टैम्प नहीं है। रबर स्टैम्प न होने का कई बार राष्ट्रपतियों ने अपना परिचय भी दिया है, उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह किया है। तो आप इस टॉपिक को तैयार करें और इस टॉपिक के बारे में राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल एवं निर्वाचन प्रणाली की व्याख्या पूछी जाती है। राष्ट्रपति की आ, की व्याख्या का उल्लेख करवाया जाता है आपसे। राष्ट्रपति की जो है शक्तियाँ पूछी जाती हैं, राष्ट्रपति संवैधानिक प्रमुख है या नहीं है वो पूछा जाता है। तो ये सारे सवाल हैं जो आपसे पूछे जाते हैं, तो उनको तैयार कीजिए और जब हम मिलेंगे तो उस पर दोबारा से चर्चा करेंगे। और अब आपका जो ये टॉपिक है वो उपराष्ट्रपति हम करेंगे अगला टॉपिक। तो इस तरह से संघीय कार्यपालिका का जो महत्वपूर्ण टॉपिक है, राष्ट्रपति, राष्ट्रपति की निर्वाचन प्रणाली, शक्तियाँ, उसकी वास्तविक स्थिति, वो कंप्लीट हुआ। और आप इसके नोट्स बनाएं, इसमें जो छोटे बड़े सवाल आते हैं वो सारे करें और जब हम मिलेंगे तो उस पर चर्चा करेंगे। अपना और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। शुभकामनाएं।